नमस्कार किसान वाई आप सुभी लोग का हमारे चैनल इंडिन किसान चले में स्वाइब आज की वीडियो में हम बात करने वाले कि धान की फसल में N.P.K. एक चीज़ में आपको बताने वाल हूं वीडियो में वह क्या नुकसान है तो इसके लिए आप इस वीडियो को पूरा अंतर देखते रहेगा सब्सक्राइब करना अगर रच वीडियों आज की वीडियो में पहुत ही जानकारी नहीं कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं सुन पहले हम बात करते हैं की एंप के 2009 क्या है यह सभी का मारे कि पता है कि में निर फार्स परसपॉर्स लप Christmas लते हैं और इसके नाइटरोजन यहहिए नहीं प्रियोग करतें तो ड़ान की ऑप खोल दीब दॉडőर्वकर करों लेकिन धान की फसल होती है उसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी पॉस्टेशियम होते हैं और इनका सही समय पर कोई भी खाद का प्रियोग नहीं करते हैं तो अपनी धान की फसल कोई फसल करते हैं उससे अच्छा पैदावार नहीं ले सकते हैं नाइट्रोजन हमारे जो कि फसल होती है। उसमें वेचेटीब ग्रोथ बलाने में काफियदा शाहिता करता है अब बात करते हैं फास्परोसुरंस होता है हमारी रूट्स होती है करने में काफी दर साइटा करता है pens Pilkaय करता करते हैं हुआरे जो साइटा करता है उसको स्ट्रेस से by भार का दि अधे तो स्टेलरिंग को भरकार रखने में और उसमें को दूर करता है दूसरा हमारे जो पॉध्य में दान की दान की कि लिए क्योंकि पोटास एक ऐसा प्रस्व तत्वाय जो कि हमारी जमीन में हमेशा कमी देखने को मिलती है पोटास की कमी से अमारे जो दाना वर्गे फसले होती है उनका दाना बारी होता है जिसे कि धान की फसल आती है और बाली में देखा होगा कि अपने 20-30% बाली खाले रहाती है तो पोटास की कमी से हमारी बाली में काफ्याधा हानी देखने को मिलते हैं और यह पोटास से बहुत सरी कमीया़ देखने को मिलती है तो किसान भी अब बात करते हैं इसके फायदे की जैसे कि नाइट्रोजन फास्पोर्स पोटास की जैसे जमीन में देखा जाए आज के समय पे हम फसल चेकर नहीं अपनाते हैं काफी हमारे किसान में जिस वैसे कहीं ना कि खात की डिफिसेंसी देखने को मिलती है तो नाइट् होगी जो कमी हो देखी हो देखा और अच्छी तरीके से यह बेस्टिप ग्रोथ में ग्रोथ करेगा और पोटास उसमें बालिया बाएंगी तो उसमें यह दाना चमगदार होगा हमारा बाली भर करकर के आईगी और हमारे दानी शुरूष लेकर उपर तो बाली का साइज हो होगा वह लंबा होगा दो फारव का यह फायदा होता है अब बात करना ते किसानी है कि सब्सक्र樣 का सकते नहीं było जैसे हमारी दान की फसल आप बेखा ही 25 दिन की हो चुकी है और जो धन की फसल किसान भी 25 से 30 और 35 दिन की हो जाती तो उस सहे पर हमें nitrogen, phosphoran, potassium का एक spray अबस्ट दिना चाहिए, यानि कि जो NPK 1919 है तो इस सहे पर हमें अबस्ट दिना चाहिए, और आप साफ पानी में इसका spray करें, ये साफ पानी में करेंगे, तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल देखने को मिलेगा, बात कर लेते हैं किसान भीओं कि हम इससे की insecticide का प्रियोग कर सकते हैं, इसके साथ में या फंगिसाइट का प्रियोग कर सकते हैं, तो किसान भी मैं आपको बताना चाहूँगा, एक्षन कर जाते हैं, तो कहीं कहीं पर इसका बहुती गलत रिजल देखने को मिलाए, कहीं कहीं पर फसले बरबाद हो गई हैं, क्योंकि एसा होता है कि किसान भाई ने ध्यान नहीं दिया और उन्हें जो फास्पोर्स के साथ रियक्षन करने वाली इंसेक्टिसाइड या फंगिसाइट का प्रियोग कर दिया जिसे उनकी फसले बरबाद हो गई हैं, तो किसान भाई जब भी आप इंसेक्टिसाइड एंपी के उन्हें में स्प्रे करने जाने तो उसमें अच्छी तरीविए से पढ़ ले और पढ़ने के बाद में कि आपको लगे कि हाँ यह एक्षन डियक्षन नहीं करेगा फास्पोर्स के साथ में सुलफर के साथ में तब आपको एक किलोग्राम एंपिके उन्नीट-उनीट लाने है और एक एकड़ के लिए यह एडोस है और एककल लिटर पानी में घोल तैयर करना और इस्प्रिक कर बिनने आपके जो धान की फसल में फांगस मुक्त होगी, कीट मुक्त ही आपकी दान की फसल एकदम हारी बड़ी दिखाई देगी और आपका जो पैदावार पिछली साल के मुकाबले दावन निकल कर आने वाल कशण बार आपके तिलन होगी वह बहुत ही जवदस्ट भली आपके खेत एकदम भार जाएगा और आपकी पैदावार बहुत ही जवदस्त निकल खर करें तो इसे attach MILL लेके में अगर हो कोई भी आपका सवाल है तो आपने में कमेंट कर सकते हैं तो अगली वीडियो में ते किसान भाई हो नई वीडियो में नई जाने करें के साथ धनबात किसान भाई हो